दोस्तों खोज करना मानव जाती की एक वित्रत होती है जिसकी लिए वो किसी भी हद तक जाने को तयार रहता है और मनुष्य समय के साथ अपनी खोज का दायरा बढ़ाता ही रहता है पर क्या हो अगर हम ऐसे चीज की खोज करें जिसका कोई अन्थी नहीं है जी हाँ दोस्तों मैं हमारे ब्रह्मांड के बारे में बात कर रहा हूँ जिसका कोई अन्थी मौजूद नहीं है और जिसमें अर्बो खर्बो तारे करोडो आकाज गंगाय मौजूद है मानव सभ्यता की इस खोजी फितरत ने जन्म दिया मानव इतिहास के अब तक के सबसे महान अंतरिक्ष अभियान यानी वोयजर को नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं रहस्य टीवी और स्वागत है आपका रहस्य टीवी के एक नए एपिसोड में आज की इस एपिसोड में हम जानेंगे मानव इतिहास के सबसे महान अंतरिक्ष अभियान वोयजर के बारे में दोस्तों बात करीब 41 साल पहले की है वर्ष 1977 के अगस्ट और सितंबर महीने में अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने दो अंतरिक्ष यान धर्ती से रवाना किये जिन्हें वोयजर 1 और वोयजर 2 नाम दिया गया था वोयजर 2 को 20 अगस्त को अमरीकी अंतरिक्ष सेंटर केप कनारवल से छोड़ा गया था वहीं Voyager 1 को 5 सितंबर को रवाना किया गया था इनका मुख्य उद्देश सौर मंडल के ग्रहों Jupiter, Saturn, Neptune और युनेरस से जुड़ी महत्वपून जानकारियां जुटाना था इनके launch के लिए साल 1977 को चुनने का मुख्य कारण था Jupiter, Saturn, Uranus और Neptune ग्रहों का एक favorable alignment इन दोनों यानों के साथ golden record भी attach किया गया है golden record एक 12 इंच gold-plated copper disc है जो एक photograph recorder है जिसमें मानव इतिहास के अब तक के कुछ महत्वपून images और sounds stored किये गये हैं जो मानव इतिहास के अब तक के सफर और हमारे अर्थ के diversity of life और culture को दर्शाते हैं वर्तमान समय में Voyager 1 हमारे सौरमंडल को छोड़कर interstellar space में पहुच चुका है अभी यह हमारे पृत्वी से करीब 21 अरब किलोमीटर दूर मौजूद है यह दूरी इतनी जादा है कि Voyager 1 से धर्ती पर संदेश आने में करीब 36 घंडों का समय लग जाता है वो भी तब जब यह रेडियो संकेत एक सेकंड में 3 लाग किलोमीटर तक की दूरी तै करते हैं यानि लगभग प्रकाश की गती से वही वोजर 2 हमारे पृत्वी से 17 अरब किलोमीटर दूर है और यह हैलिस हेल्थ में मौजूद है जो की हिलियो स्फेर का बाहरी भाग है आप इसे हमारे सौरमंडल की बाहरी सीमा भी कह सकते हैं यह दूरी इतनी ज़ादा है कि वोजर 2 से धर्ती पर एक संदेश आने में करीब 30 घंटों का समय लग जाता है करीब 40 साल बाद भी यह दोनों यान अच्छे से काम कर रहे हैं और मानत्ता की निशानी दूर ब्रह्मान तक पहुँचा रहे हैं पर अब समय के साथ यह दोनों बूड़े हो चले हैं इनकी ताकत बेहत कमजोर हो चली है और इनकी तकनीक भी अब बेहत पुरानी हो चुकी है आज वोजर यानों से आने वाले संदेशों को पकड़ने के लिए नासा को काफी मशक्कत करनी पड़ती है जिसके लिए नासा ने दुनिया भर में बहुत सारे रेडियो संकेत सेंटर बना रखे हैं इस अभियान से शुरूआत से जुड़े हुए वैग्यानिक एड्स्टोन कहते हैं कि आज वोयजर ब्रह्मान में इतनी दूर है जहां शुन्य, अंधेरे और सर्द महौल के सिवा कुछ नहीं है वो बताते हैं कि वोयजर अभियान के डिजाइन पर 1972 में काम शुरू किया गया था इस अभियान से जुड़े वैग्यानिक बताते हैं कि वोयजर यानों में ग्रामो फोन या कहें गोल्डन रिकॉर्ड लगाने का उद्देश्य एक आशा थी आशा ये कि धर्ती के अलावा भी ब्रह्मान में कहीं जीवन अवश्य है यातरा करते करते जब किसी और सभ्यता को हमारा वोयजर यान मिले तो उसे मानविय सभ्यता की एक जलक इन ग्रामो फोन रिकॉर्ड के जरिये मिले यानि वोयजर सिर्फ एक अंतरिक्ष अभियान नहीं बलकि सुदूर ब्रह्मान को भेजा गया मानप्ता का संदेश भी है ये ग्रामो फोन तामवे के डिस्क से बने हुए हैं जो आने वाले करीब एक अरब सालों तक सही सलामत रहेंगे इस दोरान अगर वोयजर किसी सब्यता के हाथ लग गया जो ब्रहमान में कहीं बसा हुआ है तो इन ग्रामो फोन रिकॉर्ड के जरिये उन्हें मानप्ता के होने का और उसके प्रगती का संदेश मिलेगा लॉंच के 18 महीने बाद यानि की 1989 में वोयजर 1 और वोयजर 2 ने जुपिटर यानि ब्रहस्पती ग्रह के बारे में जानकारियां जुटाना शुरू किया दोनों यानों ने ब्रहस्पती ग्रह की बेहद ही साफ और दिल्चस्प जानकारियां भेजी जैसे Voyager अभियान से पहले माना जटता था कि केवल धर्ती पर ही ज्वाला मुखी मौझूð है वोईजर यानो तौरा भेजी गई जांकारियों से पता चला कि प्रिहस्पती गरह के चंद्रमा पर भी ज्वाला मुखी मौझूद है नासा की सीनियर वैग्यानिक एड स्टोन का कहना है कि वोयजर अभियान ने सौर मंडल को लेकर हमारे तमाम खयाल गलत साबित कर दिये पहले हमें लगता था कि केवल धर्ती पर ही सागर मौजूद है पर वोयजर ने हमें बताया कि ब्रहस्पती के चंदर्मा यूरोपा पर भी सागर मौजूद है वोयजर यानों ने शनीग्रा के बारे में भी कई चौकाने वाले खुलासे किये उसने शनीग्रा के चलो यानि की रिंग्स की कई तस्वीरे भेजी और हमें बताया कि शनी के उपग्रा टाइटन में हाइडरोकार्बन के सागर मौजूद हैं जो इथेन और मीथेन से मिलकर बने हुए हैं वोजर अभियान के जरिये हमें शनी ग्रा के छोटे से चंद्रमा एंसेलाडस का पता चला था आज अगर सौर मंडल में जीवन की सबसे अधिक संभावना कहीं मौजूद है तो वो शनी के चंद्रमा एंसेलाडस पर ही है वोजर यानो से ही हमें पता चला कि शनी ग्रा के चंद्रमाओं पे आपार संभावनाएं चुपी हुई हैं जिसके लिए हमें नए अभियान भेजने की जरूरत है नवंबर 1980 में वोजर वन ने शनी के आगे का सफर शुरू किया जिसके करीब 9 महिने बाद वोजर टू ने भी सौर मंडल के दूर के ग्रहों की परताल शुरू की सन 1986 में वोजर टू यूरेनिस ग्रह के करीब पहुँचा उसने पहली बार इस ग्रह की इतनी साफ तस्वीरे और कई महत्वपूर्ण जानकारिया हमें भेजी यूरेनिस को पार कर वोजर टू 1989 में नेप्टिउन ग्रह के पास पहुँचा जिसने इस ग्रह के बारे में कई चौकाने वाले खुलासे किये वोजर टू ने नेप्टिउन के चंद्रमा ट्राइटन के बारे में भी कई खुलासे किये और हमें सबसे पहली बार पता चला कि ट्राइटन नाम के चंद्रमा पर नाइट्रोजन के गीजर मौजूद हैं अपनी इस लंबी आत्रा में वोजर्यानों ने हमारे सौरमंडल और ग्रहों से जुड़ी कई महत्पून जानकारियों से हमें अबगत कराया और सौरमंडल और ग्रहों को देखने का हमारा नजरिया हमेशा के लिए बदल दिया वोजर्यान मनिश्री के खोजी प्रवित्ती का सबसे बड़ा उधारन है जो आने वाले कई सालों तक मानपता का संदेश दूर अनंत ब्रह्मान तक पहुचाता रहेगा वोजर्यानो द्वारा किये गए खोज के बुनियात पर ही बाद में कई महत्वपूर्ण अंतरिक्ष अभियान शुरू किये गए जैसे शनी ग्रह के लिए कैसीनी हाईजिन्स अभियान भेजे गए जिसके बारे में मैंने आपको रहसे टीवी नियूस के दूसरे एपिसोड में बताया था और वहीं प्रिहस्पति ग्रह के लिए गैलिलियो और जूनो जैसे अभियान भेजे गए इन दोनों ग्रहों को प्रमुक्ता देने का सबसे बड़ा कारण है इनके चंद्रमा जो की मानव जाती के लिए अपार संभावनाओं से भरे हुए है इन दोनों ग्रहों के बारे में जानकारिया जुटा कर हम सौरमंडल के बारे में कई महत्वपूर्ण जानकारिया जुटा सकते हैं क्योंकि सौर्मंडल में बनने वाले ये सबसे शुरुवातिग्रा थे मानम इतिहास में कुछ गिने चुने अभियान ही हुए हैं जिनसे हमें इतनी सारी जानकारिया प्राप्थ हुई हैं आज 40 वर्स बाद भी तकनीक ने काफी तरक्की कर ली है ऐसे में ये यान अब पुराने हो चले हैं वोईजर विश्वक के पहले ऐसे अंतरिक्ष अभियान थे जिनका नियंतरन कम्प्यूटर के हाथ में था आज इतने सालों बाद भी ये दोनों ही यान खुद से अपना सफर तै करते हैं अपनी पड़ताल करते हैं और जरूरत पढ़ने पर अपना बैकप सिस्टम भी चालू करते हैं वोईजर यानो को बनाने में इस्तेमाल हुई तकनीक हम आज भी इस्तेमाल करते हैं आज के मोबाईल फोन और CD प्लियर्स वोयजर में इस्तेमाल हुए कोडिंग सिस्टम टेकनीक का इस्तेमाल करते है आज के समय में स्मार्ट फोन से तस्वीरे प्रोसेस करने की जो तकनीक इस्तेमाल की जाती है वो वोयजर यानों के विकास के दौरान ही खोजी गई थी उस दौरान पूरे सौरमंडल और ब्रह्मान में धर्ती सिर्फ एक छोटी सी नीली प्रकास जैसी दिख रही थी। अभियान से जूड़ी वैज्यानिक एमिली लखने वारा कहती हैं कि पूरे ब्रह्मान में या एक छोटी सी नीली रंग की टिम्टिमाहट ही वो एक ऐसी जगा है जहां हम जानते हैं कि जीवन मौजूद है। वो कहती हैं कि अगर भविश्य में किसी खगोली घटना से धर्ती पर से जीवन समाप्त हो गया, ऐसे में वोयचर यानों के जरिये हमारी सब्यता की निशानिया सुदूर अनंत ब्रह्मान में बची रहेंगी। पर अपने अंतिम समय में भी या कभी-कभी सुदूर ब्रह्मान की अंदे की तस्वीरे हमें भेजता है। जल्द ही वोयचर टू यान भी हमारे सोलर सिस्टम को छोड़कर सुदूर ब्रह्मान के अपने एकाकी सफर के लिए निकल जाएगा। इन दोनो यानों को वी के शेप में अर्थ से ट्रेजेक्ट किया गया था, जो की तो अलग-अलग स्टार सिस्टम में जाकर मानपता का संदेश देंगे। दोनों ही अंतरिक्ष यानों में मॉल्यकुलर बैटरी लगे हुए हैं और जल्दी इन बैटरी से इलेक्टरिसिटी बनना बंद हो जाएगा। हर साल इन बैटरी से चार वाट कम बिजली बनती है। वोयजर अभियान के प्रोग्राम मैनेजर सुजी डांड कहती है कि हमें बेहत ही सावधानी से वोयजर अभियान को जारी रखना है। इसके पुराने पढ़ चुके यंद्र बंद किये जा रहे हैं और दोनो यानों के कैमरे भी बंद किये जा चुके हैं क्यूंकि सुदूर अंतरिक्ष में गुप्त अंधिरे के अलावा देखने को कुछ नहीं है इलेक्रिसिटी बचा कर वोयजर यानो को सर्द अंतरिक्ष में गरम बनाये रखा जा रहा है आने वाले दस वर्षों में दोनों ही अंतरिक्ष यानो को बंद करना होगा यह मानफता के लिए सबसे दुखत पलों में से एक होगा हाला कि तब तक ये दोनों ही यान अपनी बेहद ही दल्चस्प जिन्दगी का सफर पूरा कर चुके होंगे दोनों ही अंतरिक्ष यान आने वाले कई सालों तक अंतरिक्ष में हमेशा ही मौजूद रहेंगे शायद किसी और सब्वेता को मानपता के ये दूद मिल जाएं फिर वो इन यानों में लगे ग्रामोफोन रिकॉर्ड के जरिए मानपता का संदेश पढ़ सकेंगे वोयजर अभियान के जरिए 1977 की दुनिया अंतरिक्ष में हमेशा के लिए अमर रहेगी दूसरे शब्दों में कहें तो वोयजर अभियान ने मानपता को हमेशा के लिए अमर कर दिया धन्यवाद दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों यह एक बेहत ही इंट्रेस्टिंग और इमोशनल वीडियो है जिसे मैं कई दिनों से बनाना चाता था तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बैल आइकन को जरूर दबाएं धन्यवाद